Hello everyone, welcome to my channel. आज के वीडियो में हम जानेंगे ईवर का हिंदी और इंग्लिश मीनिंग या अर्थ क्या होता है। ईवर का हिंदी अर्थ होता है सुराही, तसला, घड़ा, कलश या कुंभ। सुराही, तसला, घड़ा, कलश या कुंभ। वहीं इसका इंग्लिश मीनिंग होता है a large jug with a wide mouth formerly use for carrying water. A large jug with a wide mouth formerly use for carrying water. एक एग्जाम्पल से समझते हैं इसे। For example, the lamp by her bed was turn low, the water in the ewer already cold. यहाँ एवर का अर्थ है घड़ा। उदाहरण, उसके पलंग के पास का घड़ा नीचा कर दिया गया था, पानी पहले से ही ठंडा था। और इसी के साथ आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching my videos.